सब्सक्राइब किजिए सारा सिक्षा चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए लाइच अगर आप यह पता करने चाहते हैं कि आप दीन भर में कितना किलोमेटर चले है या तो कितना पेदल चले हैं या तो आप मॉर्निंग वक करने टाइम में जसे उल्चारहित की सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे आप पेहला दिन्गा इस में dit तो जो भी डेट का आप देखना चाहात है कि आप कितना किलोमीटर चले थे तो वह भी आप देख सकते हैं आज के इस वोड़ों में आपको लाइफ प्रोसेस दिखाऊंगा अगर आपको भी जाना है तो वीडियो के स्किप की बेना तक देखते रहे तो चले वीडियो लाना है और इसको लाने के बाद आप को यहां पर कुछ इस तरह से होम स्किन देखने को मिल जाएगा आपको simply यहाँ पर click करना है और यहाँ पर click करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते है vault तो आपको इसको भी enable कर देना है तो मैं यहाँ पर click करके इसको enable कर देता हूँ तो आपका जो पहला काम है यह खतम होगी है और उसके बाद आपको bake आना है और जिसे बेक आएंगे तो उसके बाद आपको कुल इस तरह से कर देना है और इस तरह से करने के बाद आपको अगर आपको यहाँ पर तो जो ट्रेकिंग है वो यहाँ पर दिख जाए आपको simply यहाँ पर click कर देना है और यहाँ पर click करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते है recommended तो आपको यहाँ पर click कर देना है और यहाँ पर click करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते है steps और उसके सामने यहाँ पर देख सकते है plus का icon तो आपको यहाँ पर click कर देना है और यह यहां पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से बेक आना होगा और जैसे आप बेक आएंगे तो उसके बाद आपको फिर से बेक आना है और उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर पहले 73 था लेकिन मैंने यहां पर कुछ पेदल चला है उसके बाद यहां पर 748 हो गय यहां पर नीचे दिया हुआ है duration, distance और calories आप यहां से भी check कर सकते और अगर आप चाहते हैं पहले दिन आप कितने पेदल चला था या तो कितने किलोमेटर चला था वो check करना चाहते तो उसके लिए आपको क्या करना है simple आपको यहाँ पर arrow पर click कर देना है और जैसे आप arrow पर click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पुड़ा का पुड़ा आप यहाँ से check कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं पहला month का check करें या तो कोई भी date का check करें तो उसके लिए आपको क्या करना है Simply आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप कब का चेक करना चाहते है वो यहाँ से सेलेक किजिए और जैसे सेलेक करेंगे तो उसके बाद OK पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और उसके साथ-साथ कितना किलोमीटर चला था वो भी आप यहाँ से आसानी से चेक कर सकते हैं तो परें उम्मीद करता हूँ यह वीडिया आपके लिए